हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। साथियों, कहते हैं ना कि कोई भी बड़ा काम एक दिन में नहीं हो जाता, लेकिन निरंतर कोशिश करते रहने से एक दिन जरूर हो जाता है। अगर आपको भी Maths नहीं आती ना, तो एक दिन पढ़ने से नहीं आने वाली, ये बात अपने दिमाग में रख लीजिए। अगर आपका जो जोश और जुनून है ना, वो हमारा वीडियो देख करके एक बार बढ़ता है, थोड़ा देर बाद फिर ठंडा पड़ जाता है, फिर वही रील देखने लगते हो, तो ऐसे कुछ होने वाला नहीं है। कहते हैं ना, एक आग लगनी चाहिए अंदर में, और वो तब तक लगी रहनी चाहिए जब तक कि आपको वो चीज़ हासिल ना हो जाए। एक तड़प होनी चाहिए, एक भूख होनी चाहिए किसी चीज़ की। पता है आपको, अगर कोई इंसान दस दिन से खाने को नहीं पाया है और उसको ग्यारहवें दिन एक रोटी मिलती है, तो उसको कोई मोटिवेशन की जरूरत नहीं होगी, कोई ट्रिक की जरूरत नहीं होगी कि उसको कैसे खाए। समझ रहे हो ना, टूट पड़ेगा वो बिल्कुल। तो वैसे अगर आपको जिंदगी में कुछ पाने की भूख है ना, तो कोई जुगाड़ की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो भूख पैदा करिए पहले अपने अंदर। आइए आज आपको क्या दिखाएंगे, table. आप पहाड़े कैसे याद करेंगे। जैसे मान लीजिए मैंने कहा ये बारह, बारह दूना चौबीस, ये बारह तिहाई छत्तीस, ये बारह चौक अड़तालीस, बारह पंचे साठ, बारह छंग बहत्तर और बारह फत चौरासी, ऐसे होता है ना। अब जिन लोगों को नहीं आता सोच रहे होंगे ऐसा कैसे याद होगा, ये कौन सा ट्रिक है। बता रहा हूं, सब्र करो। देखो मैं आज ट्रिक बताऊंगा कि आप इन्हें कैसे याद करें, ठीक है, बनाएं कैसे कोई चीज, कोई चीज का निर्माण कैसे करें। याद नहीं करा जाता कोई चीज जिंदगी में, याद रखना इस दिमाग में, हमारे खोपड़ी में ना प्लस और मल्टीपल यही होता है, माइनस और भाग नहीं होता है। इसके बारे में बाद में बात करेंगे, अभी पहले मेन पॉइंट पे आइए। देखिए कोई चीज ना हमारे दिमाग में जो है वो तभी बसता है अच्छे से जब हमारा उसमें थोड़ा इंटरेस्ट हो, थोड़ा मतलब अंदर तक जाए वो चीज, समझ रहे हो, जैसे जिसमें आपका लगाव हो एक प्रकार से। आइए देखिए पहले मतलब की बात करते हैं। देखो बच्चा पार्टी, पहले तो ये समझो कि आपको एक से दस तक का, ग्यारह तक का पहाड़ा आराम से आता है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। जिनको नहीं आता कमेंट करना, ठीक है। एक से ग्यारह तक हम मानते हैं सबको आता है। ग्यारह का बहुत आसान होता है, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, तीन तैंतीस, चौका चौवालीस, पच्चीस पचपन, छक्का छाछठ, सत्तर सतहत्तर, अट्ठे अट्ठासी, नौ निन्यानवे, दामा सौ, मतलब एक सौ दस, ठीक। तो बारह से मैं ट्रिक बताऊंगा, ठीक है, ट्वेल्व से लेके ऊपर चाहे जितने तक। चलो देखो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, ज्यादा से ज्यादा दस बारह मिनट बस। देखो बारह का पहाड़ा कैसे बनेगा समझना। उसके पहले देखो बच्चा यहाँ पे समझो, आपको दिख तो रहा ना ये क्लियर, सबको दिख रहा ना भाई साहब, दिख रहा ना बाबू साहब? देखो देखो फिर मगर तुम प्यार से देखो, और फैला दी का? नहीं। अब देखो, एक एक कम एक, एक दूना दो, एक तीन या तीन, एक चौका चार, एक पंचे पाँच, एक छक्का छह, एक सत्ते सात, एक अट्ठे आठ, एक नौ या नौ, एक दहमा दस। एक का पहाड़ा हो गया। एक का पहाड़ा सबको याद हो गया? ठीक है, चलो सब लोग हाथ उठाओ, एक का याद हो गया, वेरी गुड। दो का पहाड़ा तुम्हें याद ही है? याद है? चलो अब देखो, देखो बाबू भैया समझो, हमें बारह का पहाड़ा पढ़ना है। पहले हम एक का पहाड़ा पढ़ेंगे, तो एक का पहाड़ा पढ़ेंगे, एक एक कम एक यहाँ लिखा है, एक दूना दो, तीन या तीन, चौका चार, पंचे पाँच, छक्का छह, सबको पता है। मैंने वन का टेबल लिख दिया, बगल में टू है, टू वाला टेबल लिखो, टू वाला लिखो, इसको करिए ही कलर से लिखी का नहीं, करिए ही है जनाए ना। चलो दो का पहाड़ा पढ़ो, दो एक कम दो, दो दूना चार, सही है ना, दो तिहाई छह, दो चौका आठ, दो पंचे दस, दो छंग बारह, दो सात चौदह, दो आठ सोलह, दो नौ अठारह, दो दामा बीस। अब ये क्या हो गया, बारह का पहाड़ा। आप कहोगे है दिमाग खराब है का, तो आई पहाड़ा लग रहा तो का, दिखा रहा हूं, सब्र करो सब्र करो सब्र करो सब्र करो सब्र करो सब्र करो, यही था ना। अब एक चीज यहां पे देखना मेरे भाई मेरे यार, देखो यहां से बारह कम बारह, बारह दूना चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, यहां तक तो ठीक है, यहीं से गड़बड़ा रहा है। आइए जुगाड़ बताता हूं, ट्रिक जिसे बोलते हैं। देखो यहां पे क्या करना है मेरे भाई, आपको ये पहले के दो गिनती जोड़ देनी है आपस में, ठीक है। तो पांच में एक जोड़ोगे क्या होगा, छह, और जो जीरो है उसको ऐसे लिख दोगे, ठीक। फिर छह में एक जोड़ोगे क्या होगा, सात, और जो दो है उसको ऐसे लिख दोगे। पहले के सिर्फ दो अंक जोड़ने हैं, ये ट्रिक है बता रहा हूं, तरीका मतलब पहाड़ा बनाएंगे कैसे, ठीक है। इनको जोड़ लो सात एक आठ और ये चार, इनको जोड़ लो आठ एक नौ और बगल में छः, इनको जोड़ लो दस और आठ। भाई साहब इनको जोड़ लो, वन में जीरो जोड़ोगे वन रहेगा, और बीस को ऐसे लिख दो। केवल स्टार्टिंग के दो अंक जोड़ने हैं। बोलो पहाड़ा बन गया कि नहीं? बारह पंचे साठ, बारह छंग बहत्तर, बारह सौ चौरासी, बारह अट्ठे छियानवे, बारह नौ एक सौ आठ, बारह दम्मा एक सौ बीस बन गया ना भैया। छाप लो फट से, ये बारह का पहाड़ा हो गया। चलो तेरह का बताता हूं। देखिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना, हो सकता है वीडियो दस मिनट से ज्यादा भी हो जाए। अगर सीखना है चीजों को तो, नहीं सीखना है तो फिर ऐसे ही दर्द होगा, ऐसे ही तकलीफ होगी, ऐसे ऐसे ही तकलीफ होगी। देखो इधर साइड में देख रहे हो, ये उन लोगों की तकलीफ है जिन लोगों को maths नहीं आती है। पूछो इनसे, पूछो इनके दिल पे क्या गुजरती है, कैसे जी रहे हैं ये। अट्ठाईस तीस साल उम्र हो गई है, घर वाले शादी के लिए डंडा किए हैं, है ना। डिग्रियां कह रही हैं कि नौकरी की उम्र निकलती जा रही है, डिग्रियां कह रही हैं कि नौकरी की उम्र निकलती जा रही है, और रिश्तेदार कह रहे हैं कि ब्याह की, मतलब शादी की उम्र निकल रही है। तो भैया ऐसे तकलीफ में क्या करें, maths नहीं आती तो क्या करें, pvrstudy को आजमाएं, एक बार, एक बार ज्वाइन करें। आइए चलिए अब तेरह की बात करते हैं, थर्टीन की। थर्टीन में आ जाओ।
हमें क्या करना है, थर्टीन का पहाड़ा लिखना है table. अच्छा है, समझना। अब पहाड़ा तेरह का हमें आता नहीं है तो क्या करेंगे, पहले जुगाड़ करेंगे, पहले वन का पहाड़ा लिख लो। वन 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 जा वन, वन टू जा टू, ठीक है, वन थ्री जा थ्री, फोर जा फोर, मतलब गिनती लिख लेना और कुछ नहीं। ठीक भाई साहब, तीन का लिख लो बाबू, पी, पी आर के लिख लो तीन का। तीन एक कम तीन, तीन दूना छः, तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह, तीन बचे पंद्रह, तीन छंग अठारह, तीन सते इक्कीस, तीन अठे चौबीस, तीन नौ सत्ताईस, तीन दामा तीस। चला हो राजा आवा, चला, सुना समझा। इसमें भी क्या करना है, देखो तेरह का पहाड़ा ये तो कंप्लीट है, ठीक है, तेरह दूना छब्बीस ये भी ठीक है, तेरह तिया उनतालीस ये भी ठीक है, यहीं से गड़बड़ा रहा है। तो पहले के क्या करेंगे, दो अंक को आपस में जोड़ेंगे, चार में एक जोड़ोगे पांच, कितना हो जाएगा बावन। देखो चार में एक जोड़ोगे पांच होगा, और ये बाद में जो दो है इसको ऐसे लिख देते हैं, ठीक है, इसके साथ में ऐसे आ जाता है इसके संगे साथ ही। वैसे इसमें करोगे पांच में एक जोड़ो छः, और ये पांच ऐसे लिख दो, छः में एक जोड़ो सात, और ये आठ ऐसे लिख दो। भाई साहब सात में दो जोड़ो नौ, और ये वन ऐसे लिख दो। इनको आठ में दो जोड़ो दस, और ये चार ऐसे लिख दो। नौ में दो जोड़िए ग्यारह, सात को ऐसे लिख दीजिए। वन में जीरो जोड़िए तो वन रहेगा, और तीस को ऐसे लिख दीजिए। बताइए हुई ना जुगाड़। थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू, थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, थर्टीन सिक्स जा सेवेंटी एट, थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन। बाकी तो तू जनबे करा था भाई, क्या दिक्कत क्या है? पक्का क्लियर? अच्छा कुछ लोग को लग रहा हुआ है बारह तेरह बता दे रहे हैं, आसान आसान, कठिन वाला तेरे को ले ही नहीं रहे हैं। तुम्हारे मन की भी इच्छा पूरी कर देते हैं। देखो चलो मान लो कि मैंने ले लिया सत्रह का, चलो ठीक भैया, पहले वन का पहाड़ा लिख लो। वन का पहाड़ा कैसे लिखोगे बाबू? पहले वन वन जा वन, वन टू जा टू, वन थ्री जा थ्री, वन फोर जा फोर, मतलब आपको गिनती लिख लेना है, ठीक है, गिनती लिख लिया। अब क्या करेंगे, जो बगल वाली है ना, अरे मतलब बगल वाली गिनती और कुछ नहीं, बगल वाली इसका लिखोगे सात एकम सात, सात दूना भाई सात एकम सात, सात दूना चौदह, सात त्रिक इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, सात छंग बयालीस, सात सता उनचास, थोड़ा जगह छोड़ के लिखना है जिससे समझ में आए। सात अठे छप्पन, सात नवाई तिरसठ, सात दामा सत्तर। समझना, अब समझना इसमें क्या करेंगे भैया, एवं वैसे करना है, क्या करेंगे, वही जो बचपन में करते आए हैं। अरे बचपन में नहीं, मतलब अभी देखिए ये इतना तो पहाड़ा ठीक है सत्रह का, दूसरा से गड़बड़ा रहा है, तो क्या करेंगे, पहले दो अंक जोड़ेंगे, दो एक में जोड़ोगे तीन, ऊपर चार लिख लो, तीन में दो जोड़ोगे पाँच, बगल में एक लिख लो, चार में दो जोड़ोगे छः, बगल में आठ लिख लो, पाँच में तीन जोड़ेंगे आठ, बगल में पाँच को उतार लीजिए, चार में छः जोड़ेंगे दस, बगल में दो लिख लीजिए। देखा बनता है का हो भैया, क्या लल्लू बनता है ना? देखो सात में चार जोड़ेंगे ग्यारह और नौ, आठ में पाँच जोड़ेंगे तेरह और छः, नौ में छः पंद्रह और तीन, एक में जीरो जोड़वा तो एक और सात जीरो सत्तर। देखिए जो कमेंट के पीछे पड़े हैं, आज मैं कोई कमेंट नहीं पढ़ूंगा, याद रखना। आज सिर्फ मेरे मूड में, मतलब मूड में, खोपड़ी में पढ़ाने का एक भूत सवार है, समझ रहे हो ना। कमेंट पढ़ने में मजा नहीं आती। तुम लोग आते हो हाय पूजा कैसी हो, हाँ तुम कहाँ हो, यही तो करते हो कमेंट में, और क्या करते हो। मैं उसमें क्या करूँ, तुमको ब्लॉक करूँ? हम्म, ये उन लोगों के कमेंट हैं जो नहीं पढ़ना चाहते हैं। हर कोई ऐसा नहीं करता है, कुछ लोग काम का भी कमेंट करते हैं, लेकिन काम का कमेंट कुछ ही परसेंट करते हैं, बाकी लोग यही करते हैं। अब देखो किसी का ऐसा कोई नाम है तो माफी चाहते हैं, बुरा नहीं मानिएगा, लेकिन कमेंट ऐसे तरह के होते हैं। हम्म, चलें आगे। तो ये सत्रह का पहाड़ा हो गया। अब तुम्हें क्या लग रहा है कोई और पहाड़ा बताऊं? एक और देख लो। देखिए मेन पॉइंट क्या है ना, पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, बाकी सब कुछ करिए, हम मना नहीं कर रहे हैं। इक्कीस का पहाड़ा कैसे करेंगे? इसमें देखो थोड़ा उल्टा हो रहा है। पहले दो का पहाड़ा पढ़ेंगे, दो एक कम दो, दो दूना चार, दो तीन छः, दो चौक आठ, दो पंचे दस, दो छंग बारह, दो सात चौदह, दो आठ सोलह, दो नौ अठारह, दो दामा बीस। एक का पहाड़ा पढ़ो, एक एक कम एक, एक दूना दो, तीन या तीन, चौके चार, पंचे पाँच, छक्का छः, सत्ते सात, अट्ठे आठ, नौ नौ, दहमा दस। हे भैया भैया भैया, इसका पहाड़वा तो ऐसे बन गया, अपने कुछ करना नहीं पड़ेगा इसमें, नीचे केवल जोड़ना पड़ेगा बस। इक्कीस दहमा दो सौ दस होता है ना, नीचे केवल इनको दोनों को जोड़ना है, दो में जीरो जोड़ोगे दो और ये दस, बस, बाकी कुछ नहीं करना, पूरा पहाड़ा वैसे बना है। इक्कीस छक्का देखो एक सौ छब्बीस होता है, गुणा कर लो, छः कम छः, छः दूना बारह। तो कमेंट करो, मजा आ रही ना, समझ में आ रहा है इक्कीस का पहाड़ा कैसे हो गया, सत्रह का पहाड़ा कैसे हो गया। कुछ लोग कहेंगे हियाँ तो बता देता, ऐसे ऐसे बता देता, हियाँ का सवाल वो करत कैसे आई जाए। हाँ देखा, पहले ही बतावा, जब आप लोग कहीं नया कॉलेज में एडमिशन करावे जात है भैया लोग, तो कुछ दिन तो कॉलेजवा का नमोए नहीं याद रहा ना, जो ना सुने हो नहीं याद रहता ना, फिर रट जाता है ना। आपके अगल बगल कौन बैठ रही है उसके बारे में कुछ नहीं पता होता है ना, कुछ दिन बाद उसके बारे में सब पता हो जाता है ना। अरे मतलब बच्चा कौन बैठ रहा है, गलत ना सोचा करो, कुछ लोग गरियाएंगे मुझे बाद में, किसके बारे में बोल रहे थे तुम, बहुत है गंदे हो, समझ रहे हो। तो धीरे धीरे अभ्यास होता है, प्रैक्टिस होती है।
तो ये मत सोचो कि हाँ आज से हम मैथ पढ़ना शुरू किए हैं तो भैया कल से हमका पहाड़ा याद हो जाएगा 220 तक, ऐसा नहीं है। जब धीरे धीरे आप Maths पढ़ेंगे, डेली पढ़ेंगे, रेगुलर पढ़ेंगे तो सब याद हो जाता है। अभ्यास भी कोई चीज होती है, करत करत अभ्यास से जन्मत होत सुजान और अफरी आवत जात से भाई सिल पर परत निशान। समझा कि नहीं? तो ये देखो, ये लोगों का दर्द है, तकलीफ है। देख रहे हो क्या कह रहे हैं लोग, इनकी तकलीफ समझो। और एक तकलीफ तो भाई सारी हदें पार कर दी, पता है कौन सी थी? देखो ये भी देख लो तुम, लगे हाथ। ऐसे ऐसे लोग हैं, सब बच्चे नहीं हैं, बच्चे वाले हैं, बच्चों के मम्मी पापा हैं, इतना परेशान है, इतना हैरान है कि पूछो ना, ये उम्र बीत जाती है, मैथ नहीं आती है, मैथ कभी पीछा नहीं छोड़ती, इनको पढ़ लो क्या कहती हैं ये। देखो कह रहे हैं कि सही कहा था आपने जो मैं कहता हूं कि मैं सैंतीस साल की हूं और मुझे त्रिकोणमिति सॉल्व कर रही थी, बाकी अपना इन्होंने तकलीफ लिखा, इसे आप पढ़ लेना चुपके से धीरे धीरे, ठीक है। ये उन लोगों के दर्द हैं, उन लोगों की तकलीफें हैं जिन्हें Maths नहीं आती है और उम्र ज़्यादा हो गई है, अब वो क्या करें। तो भैया उनके लिए pvrstudy में हम समाधान लाते हैं, आप आइए हमारे साथ जुड़िए, मैथ सिखाने की पूरी गारंटी है। ये उनका आधा कमेंट है जो वहाँ नहीं आ पाया था, ठीक है भैया, इनको पढ़ लेना। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना, आपको आपके उसकी कसम है, किसकी, उसकी, समझ गए किसकी, कमेंट करना जो लोग समझ गए। और मिलते हैं फिर एक नई क्लास के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत thank you. Comment के चक्कर में ना पड़ो, दस बजे भी अगली क्लास चलेगी। नीचे नंबर दिया गया स्क्रीन पर, जिनको कुछ भी पूछना है, गरियाना वरियाना है, फोन कर लो, कोई दिक्कत नहीं। चलो।